नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 एवं 2021-22 को तुलनात्मक रूप से इस वीडियो में डिस्कस किया गया है, जो बहुत ही शॉर्ट में डिस्कस किया गया है। आपके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्प करेगा 67th BPSC में और CDPO exam में। तो आप सभी लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा और इसका पीडीएफ को Telegram group से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो आइए देखते हैं पहला पॉइंट। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 एवं 2021-22 का तुलनात्मक अध्ययन किया जाएगा इस वीडियो में। एक साइड आपके आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 दिया गया है और एक साइड आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के बारे में बताया गया है। तो आप सभी लोग ध्यान से वीडियो को देखिएगा। तो सबसे पहले सामान्य परिचय देखिए। तो 19 फरवरी 2021 को वित्त मंत्री तारकिशोर प्रसाद के द्वारा जो है पेश किया गया आपके आर्थिक सर्वेक्षण। आर्थिक सर्वेक्षण का पेश किया गया था 2020-21 का। तो 19 फरवरी 2021 को पेश किया गया था। और कुल कितने अध्याय में था? कुल 13 अध्याय में था। और आपको याद रखना है 15वां आर्थिक सर्वेक्षण पेश किया गया था, 15वां आर्थिक सर्वेक्षण पेश किया गया था। साथ ही आपको याद रखना है कि प्रथम आर्थिक सर्वेक्षण जो है कब पेश किया गया था? 2006-7 में पेश किया गया था बिहार के द्वारा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। बिहार में जो है प्रथम आर्थिक सर्वेक्षण कब पेश किया गया था? 2006-7 में पेश किया गया था। ये बीपीएससी का फेवरेट क्वेश्चन है, बीपीएससी बार बार इस प्रश्न को पूछता है। तो आपको ध्यान रखना है जो 2020-21 का आर्थिक सर्वेक्षण था उसमें कुल 13 अध्याय था और 15वां आर्थिक सर्वेक्षण था। पहला आर्थिक सर्वेक्षण जो है 2006-7 में प्रस्तुत किया गया था। उसके बाद है आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के बारे में समझिए, ये कब पेश किया गया है? तो 25 फरवरी 2022 को पेश किया गया है। किसके द्वारा? वित्त मंत्री तारकिशोर प्रसाद के द्वारा पेश किया गया है। कुल कितना अध्याय है? कुल 13 अध्याय है। और इसमें कितना 2020-21 में कितना अध्याय था? तो 13 अध्याय था, जबकि 2021-22 में भी आपके 13 अध्याय है। और साथ ही आपको ध्यान रखना है कि जो 2021-22 का आर्थिक सर्वेक्षण है ये आपके 16वां आर्थिक सर्वेक्षण है, जबकि 2021-22 वाला आपके 15वां आर्थिक सर्वेक्षण था और प्रथम आर्थिक सर्वेक्षण 2006-7 में प्रस्तुत किया गया था। इतना आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है आर्थिक विकास दर। आर्थिक विकास दर जो है 2019-20 में कितना रहा था? तो 10.5% का रहा था, 10.5% का रहा था आर्थिक विकास 2019-20 में, जबकि 2020-21 में कितना रहा है? तो 2.5% रहा है। कितना रहा है? 2.5% रहा, 2.50% रहा है। सकल राज्य घरेलू उत्पाद, सकल राज्य घरेलू उत्पाद जो है वर्तमान कीमत पर 2020-21 में कितना रहा है? तो छः लाख ग्यारह हज़ार छः लाख ग्यारह हज़ार आठ सौ चार करोड़ रहा है, जबकि 2021-22 में कितना रहा है? 2021-22 में छः लाख अठारह हज़ार छः सौ तीस करोड़ रहा है।
साथ ही आपको ध्यान रखना है, ये तो आपका हो गया वर्तमान मूल्य पर। उसके बाद है अस्थिर कीमत पर। जो अस्थिर कीमत है इसका आधार वर्ष 2011-12, इसे भी नोट कीजिएगा, जो आधार वर्ष है 2011-12 है। तो अस्थिर कीमत पर जो है, अस्थिर कीमत पर जो है एक चार लाख चौदह हज़ार नौ सौ संतानवे करोड़ रहा है सकल राज्य घरेलू उत्पाद। ध्यान रखिएगा, जो वर्तमान मूल्य है, करंट मूल्य है, उस पर उस पर कितना रहा था? छः लाख ग्यारह हज़ार आठ सौ चार करोड़ रुपया रहा था दो हज़ार बीस इक्कीस में, जबकि अस्थिर कीमत पर कितना रहा है? तो चार लाख चौदह हज़ार नौ सौ संतानवे करोड़ रुपया रहा है। उसके बाद है दो हज़ार इक्कीस बाईस में कितना रहा है अस्थिर कीमत पर? तो इकतालीस नहीं चार लाख उन्नीस हज़ार आठ सौ अस्सी कितना रहा है? चार लाख उन्नीस हज़ार आठ सौ अस्सी करोड़ रुपया आपके रहा है। इसे दोबारा बोल देते हैं क्योंकि बोलने में थोड़ा गलती हो गया है। सकल राज्य घरेलू उत्पाद जीएसडीपी वर्तमान कीमत पर 2020-21 में कितना रहा है? छः लाख ग्यारह हज़ार आठ सौ चार करोड़ रहा है। उसके बाद 2021-22 में कितना रहा है? तो छः लाख अठारह हज़ार छः सौ तीस करोड़ रहा है। अस्थिर कीमत पर कितना रहा है 2020-21 में? तो चार लाख चौदह हज़ार नौ सौ संतानवे करोड़ रहा है, जबकि 2021-22 में अस्थिर कीमत पर कितना रहा है? चार लाख उन्नीस हज़ार आठ सौ अस्सी करोड़ रुपया रहा है। इसका आधार वर्ष क्या है? 2011-12 है। नेक्स्ट पॉइंट आपका है कि शुद्ध राज्य घरेलू उत्पाद NSDP net state domestic product. तो इसमें समझिए दो पॉइंट है, एक है वर्तमान कीमत पर और एक है अस्थिर कीमत पर। वर्तमान कीमत यहाँ पर आपके 2020 और 21 होगा और ये आपके है 2021 और 22 है, ठीक है। तो सबसे पहले समझिए वर्तमान कीमत पर कितना रहा है शुद्ध राज्य घरेलू उत्पाद, तो पाँच लाख बासठ हज़ार सात सौ दस करोड़ रुपया रहा है, जबकि 2021-22 में कितना रहा है? पाँच लाख छियासठ हज़ार चार सौ सत्तर करोड़ रुपया रहा है, पाँच लाख छियासठ हज़ार चार सौ सत्तर करोड़ रुपया आपके रहा है। और अस्थिर कीमत पर जो है एनएसडीपी कितना रहा है अस्थिर कीमत पर, तो इसमें आपको ध्यान रखना है जो अस्थिर कीमत पर रहा है तीन लाख सतहत्तर हज़ार दो सौ छिहत्तर, तीन लाख सतहत्तर हज़ार दो सौ छिहत्तर करोड़ रहा है। कितना रहा है? तीन लाख सतहत्तर हज़ार दो सौ छिहत्तर करोड़ रुपया आपके रहा है अस्थिर कीमत पर दो हज़ार बीस इक्कीस में, जबकि दो हज़ार इक्कीस बाईस में कितना रहा है? Three lakh seventy nine thousand five fifty crore रहा है। उसके बाद नेक्स्ट है प्रति व्यक्ति सकल राज्य घरेलू उत्पाद के बारे में समझिए। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाने की पूरी पूरी संभावना है। प्रति व्यक्ति सकल राज्य घरेलू उत्पाद वर्तमान कीमत पर कितना है दो हज़ार बीस इक्कीस में? तो पचास हज़ार सात सौ पैंतीस है, जबकि दो हज़ार इक्कीस बाईस में कितना है? पचास हज़ार पाँच सौ पचपन है। उसके बाद है अस्थिर कीमत पर कितना है दो हज़ार बीस इक्कीस में? तो चौंतीस हज़ार चार सौ तेरह रुपया है, जबकि दो हज़ार इक्कीस बाईस में कितना है? चौंतीस हज़ार तीन सौ चौदह रुपया है।
उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है प्रति व्यक्ति शुद्ध राज्य घरेलू उत्पाद। ध्यान रखिएगा, इसका पहले क्या था? सकल राज्य घरेलू उत्पाद, अब क्या है? शुद्ध राज्य घरेलू उत्पाद। प्रति व्यक्ति शुद्ध राज्य घरेलू उत्पाद वर्तमान कीमत और अस्थिर कीमत पर देखिए तो जो वर्तमान कीमत है, वर्तमान कीमत पर आपके 2020-21 के बारे में डाटा यहाँ पर उपलब्ध नहीं है, जबकि 2021-22 में कितना था तो कितना है आपके छियालीस हज़ार दो सौ बानवे रुपया है, छियालीस हज़ार दो सौ बानवे रुपया है वर्तमान कीमत पर 2021-22 में। उसके बाद है अस्थिर कीमत पर कितना रहा है 2020-21 में, तो इकतीस हज़ार दो सौ सतासी रुपया रहा है। और 2021-22 में कितना रहा है तो इकतीस हज़ार इकतीस हज़ार सत्रह रुपया, इकतीस हज़ार सत्रह रुपया। इसे दोबारा देखिएगा, प्रति व्यक्ति शुद्ध राज्य घरेलू उत्पाद वर्तमान कीमत पर जो है 2020-21 का डाटा उपलब्ध नहीं है, जबकि 2021-22 में कितना रहा तो छियालीस हज़ार दो सौ बानवे रुपया, छियालीस हज़ार दो सौ बानवे रुपया रहा है प्रति व्यक्ति शुद्ध राज्य घरेलू उत्पाद आपका जो है वर्तमान कीमत पर। उसके बाद जो अस्थिर कीमत है, अस्थिर कीमत पर कितना रहा है तो इकतीस हज़ार दो इकतीस हज़ार दो सौ सतासी रुपया दो हज़ार बीस इक्कीस में, जबकि दो हज़ार इक्कीस बाईस में कितना रहा है तो इकतीस हज़ार सत्रह रुपया रहा है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आपका है अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों में योगदान के बारे में समझिए। प्राथमिक क्षेत्र का योगदान कितना रहा अर्थ बिहार के अर्थव्यवस्था में तो 19.5% रहा 2020-21 में, जबकि 2021-22 में कितना रहा तो 19.2% रहा। कितना रहा? 19.2% रहता है। द्वितीय क्षेत्र का योगदान कितना रहा था बिहार के अर्थव्यवस्था में दो हज़ार दो हज़ार बीस इक्कीस में और दो हज़ार इक्कीस बाईस में, तो 2020-21 में कितना रहता है तो 20.3% रहता है, जबकि 2021-22 में कितना रहता है तो 19.5% रहता है द्वितीय क्षेत्र का योगदान। तृतीय क्षेत्र का जो तृतीय क्षेत्र है उसका योगदान 2020-21 में कितना रहता है तो 60.2% रहता है, जबकि 2021-22 में जो है 61.2% रहता है। उसके बाद है कुल खाद्यान्न उत्पादन 2018-19 के अनुसार तो कितना हुआ था 16.31 लाख टन हुआ था। कितना हुआ था 2018-19 के अनुसार 16.31 लाख टन हुआ था, जबकि 2020-21 में कितना हुआ है तो 17.95 लाख टन हुआ है। कितना हुआ है? सत्रह पॉइंट नौ सत्रह पॉइंट नौ पाँच लाख टन हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है प्रति व्यक्ति आय में सबसे समृद्ध एवं सबसे गरीब, तो सबसे समृद्ध कौन है? पटना है, उसके बाद बेगूसराय है। दो हज़ार 2020 और 21 और 2021 और 22 से बार बार इसलिए लिख दिया जाता है ताकि आप कंफ्यूज ना करें। प्रति व्यक्ति आय में सबसे समृद्ध कौन है 2020-21 में? तो पटना है और दूसरा पर आपका बेगूसराय है। सबसे गरीब कौन है? शिवहर है और उसके बाद अररिया है। 2021-22 में सबसे जो समृद्ध डिस्ट्रिक्ट कौन है? पटना है और 2021-22 में सेकेंड कौन है? बेगूसराय है। जबकि सबसे गरीब कौन है? तो शिवहर है और अररिया है। ये डाटा आपका सेम बना हुआ है, डाटा आपका सेम बना हुआ है 2020-21 में भी और 21-22 में भी। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है आपका सकल राजकोषीय घाटा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सकल राजकोषीय घाटा 2020 और 21 और ये आपका है 2021 और 22, ठीक है। तो सकल राज सकल राजकोषीय घाटा 2020-21 में कितना रहा है? तो दो परसेंट रहा है। कितना रहा है? दो परसेंट रहा है। जबकि 2021-22 में कितना रहा है? तीन परसेंट रहा है। नेक्स्ट पॉइंट है प्रति व्यक्ति बिजली खपत के बारे में समझिए। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है बीपीएससी के द्वारा। तो 2019-20 में कितना रहा था प्रति व्यक्ति बिजली खपत? तो 332 किलो वाट रहा था। कितना रहा था? 332 किलो वाट रहा था 2019-20 में। जबकि 2020-21 में कितना रहा है? तो 350 किलो वाट प्रति व्यक्ति रहा, 350 किलो वाट प्रति व्यक्ति रहा है। साथ ही आपको ध्यान रखना है कि बिजली उत्पादन क्षमता कितना है 2020-21 में बिहार का, तो चौंसठ सौ बाईस मेगावाट का, चौंसठ सौ बाईस मेगावाट का। पौधारोपण 2019-20 में कितना किया गया था? तो तीन पॉइंट नौ जीरो करोड़ किया गया था, जबकि 2020-21 में थ्री पॉइंट नाइन टू करोड़ किया गया था। उसके बाद कुछ अन्य तथ्य के बारे में देखिए। साक्षरता प्राप्ति, साक्षरता प्राप्ति 2030 तक बोला गया है कि 100% आपके बिहार के लोग जो हैं साक्षर हो जाएंगे। साथ ही आपको ध्यान रखना है कि राजकीय पक्षी उत्सव कहाँ पर हुआ था? तो आपके जमुई में हुआ था। और कौन हुआ था? कलरव हुआ था। आपसे पूछा जाएगा कि राजकीय पक्षी उत्सव कलरव कहाँ पर हुआ था? तो जमुई में किया गया था। ना, ना, नागा न, इसे ना कीजिएगा, नागी, नागी नकटी पक्षी अभ्यारण्य में किया गया था। नागी नकटी पक्षी अभ्यारण्य में किया गया था कलरव महोत्सव। कहाँ पर हुआ था? जमुई में हुआ था। उसके बाद अंत तथ्य है 2021-22 से, तो देख लीजिए विभिन्न क्षेत्र के वृद्धि दर के बारे में यहाँ पर बताया गया है 2016-17 से 2020-21 तक, ठीक है। तो प्राथमिक क्षेत्र का वृद्धि दर कितना रहा है 2016-17 से 2020-21 तक? तो 2.3% रहा, जबकि द्वितीय क्षेत्र का कितना रहा है? 4.8% रहा है। तृतीय क्षेत्र, जो तृतीय क्षेत्र है उसका रहा है 8.5% रहता है। मुद्रास्फीति महंगाई कितना रहता है 2016-17 से 2020-21 तक? तो 3.1% रहता है। वर्षा, सर्वाधिक वर्षा किशनगंज में होता है, सबसे कम वर्षा अरवल में होता है, इसके बारे में आपको हम बता भी चुके हैं। राज्य में तीन सर्वाधिक आकर्षक उद्योग कौन है? तो एथेनॉल उद्योग, खा, इधर क्या हो गया, एक सेकंड रुकिए, एथेनॉल उद्योग, खाद्य प्रसंस्करण एवं नवीकरणीय ऊर्जा उद्योग और उसके बाद है खाद्य प्रसंस्करण उद्योग में विगत वर्षों की तुलना में जो है दस गुना अधिक निवेश आया है। नेक्स्ट है मछली उत्पादन में आत्मनिर्भर बिहार आपके हो गया है। उसके बाद नेक्स्ट है शहरीकरण में देखिए पंद्रह पॉइंट तीन परसेंट आपका शहरीकरण आपके बिहार में हो गया है। सर्वाधिक शहरीकरण कहाँ पर हुआ है? पटना में हुआ है। न्यूनतम शहरीकरण कहाँ पर है? तो मधुबनी में है। उसके बाद बिजली खपत सबसे अधिक कहाँ पर है? पटना में है। न्यूनतम बिजली खपत कहाँ पर है? तो शिवहर में न्यूनतम बिजली खपत है। दो हज़ार ग्यारह से बीस में जो है देश में परिवहन, भंडारण एवं संचार क्षेत्र में बिहार में सर्वाधिक वृद्धि हुआ है। कितना वृद्धि हुआ है? तो चौदह पॉइंट चार परसेंट का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। दो हज़ार ग्यारह से बीस तक जो है देश में परिवहन, भंडारण एवं संचार क्षेत्र में बिहार में सर्वाधिक वृद्धि हुआ है। कितना परसेंट वृद्धि हुआ है? तो चौदह पॉइंट चार परसेंट का वृद्धि दर्ज किया गया है। सड़क लंबाई में बिहार का स्थान जो है तीसरा है। बिहार का स्थान तीसरा है। पहला पर कौन है? केरल है। दूसरा में पश्चिम बंगाल है और तीसरा में अपना बिहार है। राष्ट्रीय राजमार्ग लंबाई के बारे में समझिए तो 5947 किलोमीटर आपके बिहार में राष्ट्रीय राजमार्ग की लंबाई है। सर्वाधिक जो राष्ट्रीय राजमार्ग की लंबाई कहाँ पर है? पटना में। न्यूनतम कहाँ पर है? शिवहर में है। राजकीय राजकीय राजमार्ग लंबाई कितना है? ध्यान रखिएगा, ये तो क्या था आपके? राष्ट्रीय था, अब है राजकीय। राजकीय राजमार्ग की लंबाई कितना है? तो सैंतीस सौ चौदह किलोमीटर है। सैंतीस सौ चौदह किलोमीटर है। सितंबर 2021 तक का इसमें आंकड़ा दिया गया है। उसके बाद नेक्स्ट है 2012 से अब तक जो है पाँच बार बिहार को कृषि कर्मण पुरस्कार मिल चुका है। 2012 से अब तक जो है बिहार को पाँच बार कृषि कर्मण पुरस्कार मिल चुका है। कृषि उत्पादन में स्थान के बारे में देखिए तो मखाना और लीची के उत्पादन में बिहार का स्थान पूरे भारत में पहला है। जूट के उत्पादन में सेकेंड स्थान है, पहला पश्चिम बंगाल है, दूसरा आपके बिहार है। मक्का, आलू, आम के उत्पादन में तीसरा स्थान बिहार का है। मत्स्य उत्पादन में आपके चतुर्थ स्थान बिहार का है। चावल उत्पादन में सर्वाधिक जो जो आपका चावल का उत्पादन कहाँ पर होता है? तो रोहतास डिस्ट्रिक्ट में होता है। कहाँ पर होता है? रोहतास डिस्ट्रिक्ट में सर्वाधिक चावल उत्पादन होता है। लेकिन ध्यान रखिएगा, उत्पादकता प्रति हेक्टेयर उत्पादकता सबसे अधिक कहाँ पर है? तो पश्चिम चंपारण में। कहाँ पर है? पश्चिम चंपारण में है। उसके बाद गेहूँ का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ पर होता है? तो रोहतास में ही होता है। जबकि जो उत्पादकता है प्रति हेक्टेयर सबसे अधिक कहाँ पर होता है? तो बेगूसराय में होता है। ठीक है, बेगूसराय में होता है। मक्का सर्वाधिक, जो मक्का का सर्वाधिक उत्पादन कौन करता है? तो कटिहार सर्वाधिक मक्का का उत्पादन करता है। और सबसे अधिक उत्पादकता मतलब प्रति हेक्टेयर सबसे अधिक जो मक्का का उत्पादन कहाँ पर होता है? तो अररिया में होता है। दलहन का सर्वाधिक उत्पादन पटना करता है। उत्पादकता किसका है? जहानाबाद का है। उसके बाद आलू सर्वाधिक उत्पादन कौन करता है? आलू का तो पटना करता है। मछली का सर्वाधिक उत्पादन मधुबनी करता है। फसल सघनता सर्वाधिक शिवहर का है और न्यूनतम कहाँ पर है? गया का है। कहाँ पर है? गया का है। इसमें से तो जो मैक्सिमम पॉइंट था आप सभी लोग जानते थे, क्योंकि जो अपना पुराना वीडियो आया था उसमें ये सारे पॉइंट लगभग था। ठीक है, मेनली देखिए इस वीडियो को लाने का मकसद था कि इस वीडियो को शॉर्ट में कवर किया गया था, इसलिए लाने इस वीडियो को लाया गया है। तो आप सभी लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। Thank you.